दोस्तों, बिहार में किसी को कुर्सी पाने का फिक्र है तो किसी को कुर्सी बचाने का फिक्र है। यानी उक्त बातें aimim के बिहार प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है। उसका साफ तौर पर कहना है कि बिहार में दो जिलों में जो हिंसक झड़प दो समुदाय के बीच हुआ, उस पर जो है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव चुप हैं। यानी उनकी दोनों की खामोशी को उन्होंने बताया है और साथ ही साथ कहा है कि बिहार में किसी को कुर्सी पाने की फिक्र है तो किसी को कुर्सी बचाने का फिक्र है। हालांकि लगातार बिहार के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान बिहार के हर वो मामले को लेकर विधानसभा में उठाते हैं। साथ ही साथ कुछ दिन कबल जो है दरभंगा और बेगूसराय के मामले को भी उन्होंने विधानसभा में उठाया। अब दो समुदाय के बीच जो हिंसक झड़प हुआ, इन मामले को लेकर उन्होंने महागठबंधन के सरकार को आईना दिखाया है और साफ तौर पर उनका कहना है कि अल्पसंख्यक और दलित समुदाय जो है इस वक्त निशाने पर हैं। हालांकि इस वक्त aimim बिहार में बड़ी मजबूती के साथ विपक्ष का रोल अदा कर रहा है। हालांकि aimim के बिहार प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान के प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से ही अब चर्चा का माहौल गर्म होने लगा है। यानी बिहार में इस aimim के वजह से बहुत सारे मुद्दे विधानसभा से लेकर सड़क से सदन तक उठ रहे हैं। महागठबंधन का बिहार में सरकार है और इस मामले को लेकर बारीकी से जांच और देखनी चाहिए थी, लेकिन विपक्ष जो है aimim बिल्कुल पुरजोर तरीके से इस मुद्दे को उठाया है और ये मुद्दा बिल्कुल चर्चा पर है। खुद बिहार पे प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान इस मुद्दे को उठाने के बाद अब पूरे बिहार में चर्चा का माहौल गर्म हो चुका है कि आखिर बिहार में aimim के आने से लोगों का आवाज़।